Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ Tughlaq dynasty. जैसे कि आप सब जानते हैं कि दिल्ली सल्तनतें जो थी, दिल्ली पर पांच जो रूलिंग डायनेस्टी थी उन्होंने राज किया था, ठीक है। पांच डायनेस्टी जो थी जिन्होंने दिल्ली पर राज किया था 320 साल, ठीक है। उसमें से जो Tughlaq dynasty थी इसका टाइम पीरियड सबसे बड़ा था, ठीक है। तो ये जो डायनेस्टी है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर कॉम्पिटिटिव Exam में आपको देखने को मिलेगी। तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है। अब गयासुद्दीन तुगलक जो था उसका टाइम पीरियड था 1320 से लेके 1325 तक, ठीक है। गयासुद्दीन जो तुगलक था उसका नाम था गाजी मलिक, लेकिन जब उसने Tughlaq dynasty की स्थापना कर ली और वो राजगद्दी पर बैठा तो उसने अपना नाम क्या रखा, गयासुद्दीन तुगलक। वो फर्स्ट सुल्तान था जिसने गाजी का टाइटल लिया था। गाजी का मतलब क्या होता है, स्लेयर ऑफ इनफाइडल्स। इनफाइडल्स का क्या मतलब होता है, काफिरों को मारने वाला, काफिरों का वध करने वाला, ठीक है। अब उसने लैंड मेजरमेंट सिस्टम को गिव अप किया था और बटाई सिस्टम यानी कि शेयरिंग ऑफ क्रॉप को क्या किया था, स्टार्ट किया था। लैंड मेजरमेंट सिस्टम को ख़त्म किया था और बटाई सिस्टम को क्या किया था, स्टार्ट किया था। उसने काफ़ी ज़्यादा अभियान किए थे तेलंगाना में, जोना खान के नेतृत्व में उसने अभियान किया था। उसके बाद उसने अपना बेटा जो था जोना खान, उसको वारंगल और मदुराई में फिर से अपनी अथॉरिटी को री एस्टेब्लिश करने के लिए भेजा था, ठीक है। उसके बाद उसने खुद कहाँ पे अभियान लेके गया था, वो बंगाल में, और वहाँ से लौटते टाइम तुगलकाबाद के पास ही अफगानपुर में उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। एक्चुअल में वहाँ पे लकड़ी का महल बनाया गया था उसके बेटे के द्वारा, जोना खान के द्वारा, जहाँ पे वो कुछ देर रेस्ट करने के लिए रुका था और बाद में वो जो महल था, लकड़ी का जो महल था, वो उसके ऊपर गिर गया और वहाँ पर दबकर उसकी मृत्यु हो गई थी। और ऐसा कहा जाता है कि वो जो मृत्यु थी वो उसके बेटे जोना खान की सोची समझी चाल थी, उसी ने उसका मर्डर करवाया था। अब जब वो बंगाल से लौट रहा था तो क्या हुआ था, उसका एक सूफी संत शेख निज़ामुद्दीन औलिया जो था उनके साथ एक विवाद हो गया था, क्योंकि जो शेख निज़ामुद्दीन औलिया था वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया था दिल्ली में, और मोहम्मद जो सॉरी जो गाजी मलिक था उसने शेख निज़ामुद्दीन औलिया को कहा था कि आप दिल्ली छोड़कर चले जाइए। लेकिन उसके बाद क्या था कि शेख निज़ामुद्दीन औलिया ने उनको क्या कहा था कि हजूर दिल्ली अभी दूर है। तो ऐसा कहा जाता है कि हो सकता है कि उनको पता हो कि ये कभी भी दिल्ली लौट कर नहीं आएगा, यानी कि रास्ते में ही इसकी मृत्यु हो जाएगी। अब बात करते हैं उनके बेटे की, ठीक है। अब जब 1325 में उनकी डेथ हो जाती है, मैंने आपको पहले ही बताया कि लकड़ी का जो महल था उनके ऊपर गिर जाता है, तो इससे उसकी मृत्यु हो जाती है। और जो एक जो मोरक्को का ट्रैवलर था, यात्री था, इब्न बतूता, ठीक है, वो उस टाइम में दिल्ली में था।
और उन्होंने ये बताया था कि ये उनके बेटे के द्वारा उनको मरवाने की एक चाल थी, यानी कि इसका कारण उनका बेटा था, जानबूझकर वो लकड़ी का महल जो था उन पे गिराया गया था। अब उनके बेटे का नाम है जोना खान, लेकिन जैसे ही वो दिल्ली के सिंहासन पर बैठता है तो अपना नाम वो क्या बना दे, क्या रख लेता है, मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। अब वो क्या करता था, वो अपने, वो बहुत ही ज़्यादा पढ़ा लिखा था, लेकिन उतना ही सबसे ज़्यादा मूर्ख था वो राजा। क्यों मूर्ख था? क्योंकि वो जैसा भी कुछ दिमाग में सोचता था तुरंत ही उस योजना को लागू कर देता था बिना ही उसका रिजल्ट समझे हुए, ठीक है। कहा जाता है कि जैसे कि एक मजाकिया तौर पे कि जैसे ही वो रात को जो सपना देखेगा सुबह उसको लागू कर देता था। ऐसे ही उसने पांच अपने प्रोजेक्ट्स को लागू किया, लेकिन जो कि पांचों के पांचों फेल रहे, ठीक है। पहला था, उसने क्या किया, जो दाव दौव का एरिया था, ठीक है, गंगा और जमुना की जो नदियां हैं उनके बीच का जो क्षेत्र था उस पर उसने क्या किया, उसने कर वृद्धि कर दी, यानी कि टैक्स को इंक्रीज कर दिया ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सके, फ़ायदा उठा सके, ठीक है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या होता था कि जब भी वो कोई नई प्लानिंग को लागू करता था, नई योजना को लागू करता था, तो वो उसके विपरीत उसको उलट पड़ जाती थी, ठीक है। अब क्या हुआ कि उसी साल क्या हो गया कि बाढ़ सॉरी अकाल पड़ गया। अब वो क्षेत्र जो था काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ था, फर्टाइल था, वहाँ पे फसल ज़्यादा होती थी, जिस कारण उसने सोचा कि मैं कर वृद्धि करके फ़ायदा उठाऊंगा। लेकिन जिस साल उसने कर वृद्धि की तो उस टाइम क्या हो गया, अकाल पड़ गया, जिसके कारण वो ज़्यादा कर मांगना शुरू हो गया किसानों से, और किसान उसके क्या होंगे, अगेंस्ट हो गए। उसके बाद सेकंड उसका प्लान क्या था, उसने अपनी कैपिटल को ट्रांसफ़र किया कहाँ से, दिल्ली से देवगिरी में, ठीक है, जिसको उसने नाम क्या रखा, दौलताबाद। लेकिन फिर क्या, फिर भी क्या हुआ कि वो सेटलमेंट अच्छी नहीं बैठी, जिसके कारण उसने फिर से क्या किया, अपनी जनता को फिर से कहाँ पे लाया, दिल्ली में। और कहते हैं कि इस बीच बहुत ही ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई थी, क्योंकि वो स्थान जो था देवगिरी, वहाँ पे वो रहने के लायक नहीं था, और आते जाते टाइम भी लोगों की मृत्यु हो गई, जिस कारण उसको ये भी क्या हुआ, उलट पड़ गई। उसके बाद उसने एक टोकन करेंसी को जारी किया। टोकन करेंसी को क्या जारी किया, उसने तांबे और कांसे की क्या की, कॉइन्स जारी किए, जिनकी कीमत जो थी वो इक्वल थी सिल्वर यानी कि चांदी के कॉइन्स के कारण, कॉइन्स की तरह बिल्कुल इक्वल थी। अब लोगों ने क्या किया, उसने जो करेंसी बनाने का जो सिस्टम था उसको भी उसने सीक्रेट नहीं रखा, ठीक है। अब लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया, घर घर में क्या करना शुरू कर दिया, डुप्लीकेट कॉइन्स निकालने शुरू कर दिए, ठीक है। अब जैसे ही उसको पता चला कि पूरा बाजार जो है डुप्लीकेट कॉइन से भर गया, तो फिर उसने एक मूर्खतापूर्ण निर्णय लिया। उसने क्या कहा, उसने कहा कि लोग क्या करें, ये जो टोकन करेंसी है इसको फिर से दें और उसके बदले में चांदी के सिक्के ले जाएं, चांदी की रियल करेंसी ले जाएं। अब जिन लोगों ने डुप्लीकेट करेंसी नहीं भी बनाई थी उन लोगों ने भी डुप्लीकेट कॉइन्स बनाना शुरू कर दिए, ताकि वो क्या कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा चांदी के सिक्के ले सके। ये एक और मूर्खतापूर्ण उसका क्या था, डिसीजन था। अब उसका खुरासान अभियान, अब क्या हुआ कि इराक में खुरासान एक जगह है, वहाँ पे क्या हो रहा था, मंगोलों का पतन हो रहा था, ठीक है। अब जो मोहम्मद बिन तुगलक था उसने सोचा कि ये जो पतन की जो स्थिति है, वहाँ पे अर्थव्यवस्था जो है वो अस्त व्यस्त हो चुकी है, तो मैं इसका फ़ायदा उठाता हूँ और क्या करता हूँ, वहाँ पर अटैक करता हूँ और उसको भी उस क्षेत्र को भी अपने एरिया में मिला लेता हूँ। अब उसने क्या किया, एक लाख सत्तर हज़ार जो सैनिक थे उनको एडवांस में क्या की, पेमेंट की कि हम कभी भी इराक पर क्या कर सकते हैं, अटैक कर सकते हैं। एक साल का एडवांस में उनको सैलरी दे दी और बाद में क्या कर दिया, वो जो इराक का जो राजा था उसके साथ संधि कर ली। अब इससे सैनिकों को बड़ा गुस्सा आया। अब उसने सैनिकों को शांत रखने के लिए उसने कराचिल पर क्या किया, वहाँ पर अभियान जारी कर दिया। अब वहाँ पर क्या हुआ कि अभियान जो था वो सक्सेसफुल रहा, लेकिन बाद में क्या हुआ, रेनी सीजन आ गया, जिसके कारण जो लड़ाई करने वाले थे वो बुरी तरह डर गए, कुछ आपस में ही लड़कर मर गए। कहा जाता है कि सिर्फ दस जो थे सैनिक वही वापस वहाँ से लौट पाए। तो ये जो अभियान था ये भी उसका क्या हुआ, उल्टा पड़ गया, मतलब उसने नुकसान ही नुकसान किया। एक न्यू डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर को, दीवाने कोही को उसने सेटअप किया और उसने क्या किया, आदिलाबाद का जो फोर्ट था उसका निर्माण करवाया और सिटी जहानपनाह किया निर्माण करवाया था। ये उसके क्या थे, निर्माण कार्य। अब क्या हुआ, जो फेमस मोरक्को का जो यात्री था इब्न बतूता, वो दिल्ली में आया थर्टीन थर्टी फोर में और उसको आठ साल उसको कैपिटल में काजी की उपाधि दी गई, ठीक है। और उसने जितना भी कुछ वहाँ पे देखा उसको अपनी जो बुक थी रहेला ग्रंथ, उसमें उसने सब कुछ लिख दिया, ठीक है। और बाद में इसकी मृत्यु हो जाती है इब्न बतूता की, तो सॉरी इब्न बतूता नहीं, इसकी मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। और ऐसा कहा जाता है कि उस टाइम के जो हिस्टोरियंस थे उन्होंने क्या कहा था कि जनता को इस राजा से क्या मिली, फाइनली मुक्ति मिल गई थी, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं फिरोज शाह तुगलक की, जिसने तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अट्ठासी तक क्या किया, रूल किया। अब फिरोज शाह तुगलक जो था उसने प्रॉब्लम जो फेस करनी थी, उससे जो दिल्ली ब्रेकअप हो रही थी, टूट रही थी, उस प्रॉब्लम से बचने के लिए उसने क्या किया, काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे काम किए, ठीक है। उसने इक्ता सिस्टम जो था उसको हेरिडिटरी बना दिया। एग्रीकल्चर को एनकरेज करने के लिए उसने काफ़ी ज़्यादा जो ध्यान था वो पानी की सिंचाई पर दिया। उसने काफ़ी जो कैनाल्स थी उनको रिपेयर करवाया और उसने एक कनाल सतलज टू घग्गर जो थी उसका निर्माण करवाया, ठीक है। और सेकंड कनाल वाटर जो जमुना से हिसार में जाता है उसका भी निर्माण करवाया। और उसने एक वाटर टैक्स लिया, पानी का टैक्स लिया, जिसको हक शर्ब या हासिल शर्ब कहा जाता है, ठीक है।
उसने स्लेवरी की प्रैक्टिस को काफ़ी ज़्यादा एनकरेज किया। वो गुलाम कहा जाता है कि वो गुलामों का काफ़ी ज़्यादा शौकीन था और उसने तकरीबन एक लाख अस्सी हज़ार के करीब उसके पास गुलाम थे, ठीक है। यंग बॉयज़ जो थी जिनको वो क्या करता था, टेरिटरी से जीत लेता था, उनको वो क्या बनाता था, गुलाम बनाता था। और उसने एक डिपार्टमेंट भी बंदगान जो था, दीवाने बंदगान को बनाया हुआ था, जो डिपार्टमेंट किनका था, गुलामों का था। उसने काफ़ी ज़्यादा न्यू टाउन्स जो थे जैसे फतेहाबाद, हिसार, जौनापुर और फिरोजाबाद, ठीक है, इनका क्या करवाया था, निर्माण करवाया था। उसने दो पिलर, अशोका के जो दो पिलर थे, स्तंभ थे, टोपारा और मेरठ को दिल्ली में लाया था। और कुतुब, कुतुब मीनार जो थी जिसका निर्माण इल्तुतमिश ने करवाया था, उसको फिर से रिपेयर करवाया था क्योंकि बिजली गिरने के कारण वो क्या हो गई थी, टूट गई थी। उसने एक हॉस्पिटल का निर्माण करवाया था, ठीक है, जिसको दारुल शिफा कहा जाता है, उसका निर्माण करवाया था। और एक न्यू डिपार्टमेंट दीवाने खैरात को सेटअप करवाया था, जहाँ पे क्या होता था, जब भी किसी गरीब लड़की की शादी होती थी तो वहाँ से उनको क्या दिया जाता था, प्रोविज़न दिया जाता था, ठीक है, यानी कि मदद की जाती थी। उसने दो न्यू कॉइन्स को इंट्रोड्यूस करवाया था, कॉइन अदा जिसमें फिफ्टी परसेंट जीतल होता था और ट्वेंटी फाइव परसेंट बिक, जिसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या होता था, जीतल होता था। उसने मथुरा को उसके टाइम में ही डिस्ट्रॉय किया गया था। उसने एक सेपरेट टैक्स जो था वो बनाया था और उसने एक टैक्स जो था इम्पोज किया था ब्राह्मण्स पे, और जो ये फर्स्ट सुल्तान था जिसने ब्राह्मणों पर क्या लगाया था, टैक्स लगाया था। और तेरह सौ अट्ठासी में उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे किसके बारे में, जो Tughlaq dynasty थी। I hope आपको समझ आया होगा। Thank you.